इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपको Google Meet एप्लीकेशन के अंदर अगर हम आ, मीट को ज्वाइन करते हैं किसी भी मीटिंग को, तो वहाँ पर लिखा हुआ आता है failed to join the meeting. तो बेसिकली ये इशू आता क्यों है और इस इशू को हम कैसे सॉल्व कर सकते हैं, ये मैं आपको बताने वाला हूँ। देखिए, सबसे पहले तो आपको ये ध्यान देना है कि जो मीटिंग कोड आप डाल रहे हैं वो ठीक भी है या नहीं है, और अगर गलत है तो वो तो ज्वाइन नहीं हो पाएगा, वो आपको भी पता है। बट आप ठीक डाल रहे हैं लेकिन जब भी ज्वाइन नहीं हो रहा है तो आपको क्या करना चाहिए, ये मैं आपको बताने वाला हूँ। तो इस वीडियो को ध्यान से आप ज़रूर देखिएगा। तो देखिए, सीधा सा सबसे पहले आप प्ले स्टोर में जाइए और यहाँ पर सर्च करिए मीट एप्लीकेशन को, और अगर इसमें अपडेट आता है तो अपडेट कर लीजिए, ठीक है। और अपडेट करने के बाद फिर यहाँ से अगर आपकी इशू सॉल्व हो जाता है तो अच्छी बात है, अगर नहीं होता है तो फिर अपने फ़ोन की सेटिंग्स में जाइए आप। तो हम फ़ोन की सेटिंग्स में चलते हैं और फ़ोन की सेटिंग्स में जाने के बाद आपको जो है यहाँ पर आ, नीचे जाना होगा सिस्टम में। सिस्टम में भी चलते हैं और सिस्टम में जाने के बाद डेट एंड टाइम आपको दिखाई देगा, तो डेट एंड टाइम को भी खोल लेना है। और यहाँ पर जो है आपको यूज़ नेटवर्क प्रोवाइडेड को स्टार्ट कर लेना है और ऑटोमेटिकली लगा लीजिएगा अगर नहीं ना लगाना चाहें, या फिर खुद से सेट कर लीजिएगा। अगर आप एक आध दो मिनट का कम ज़्यादा करते हैं तो वो दिक्कत नहीं है, लेकिन एक दो दिन से ज़्यादा का मत करिएगा, ठीक है। तो आपको ये ये करना है और, और कुछ अपने फ़ोन में एक दफ़ा एरोप्लेन मोड लगा लीजिएगा और बंद कर लीजिएगा। और उसके बाद ऐप्स में जाइएगा और यहाँ पर सी एल ऐप्स को खोलकर मीटिंग मीट एप्लीकेशन को आपको फाइंड कर लेना है, ठीक है। तो फाइंड कर लेते हैं हम। तो यहीं कहीं पर हो गया हमारा मीट एप्लीकेशन, तो हम इसको ढूंढ लेते हैं। तो ये रही, इसको खोल लेना है और खोलने के बाद यहाँ पर आपको फोर्स स्टॉप कर देना है, मोबाइल डेटा एंड वाईफाई पर जाना है, यहाँ पर बैकग्राउंड को स्टार्ट कर लेना है डेटा को, और अनरिस्ट्रिक्ट डेटा को बंद करे रखिएगा। और अगर आपके फ़ोन में अलग तरीके से आता है, मोबाइल डेटा एंड वाईफाई आता है, तो उन दोनों को बंद रख रखिएगा सिंपली, जिससे कि आपका इंटरनेट एप्लीकेशन में मिलता रहे। फिर उसके बाद अपने फ़ोन को बंद कर लिए और खोल लीजिएगा। फिर आप मीटिंग को चलाएंगे और ज्वाइन करेंगे तो वो ईज़िली आपका ज्वाइन हो जाएगा, आपको कोई प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगी। तो ये प्रोसेस रहता है बस इसका। अगर यहाँ पर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो आप लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा।